हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए जनवरी 2022 की love tarot reading. तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, दूसरी बात, इस रीडिंग को आप एज गाइडेंस ही लें, क्योंकि जब भी, भी हम कोई रीडिंग देखते हैं तो हम इस उम्मीद के साथ देखते हैं कि भाई हमें अच्छा अच्छा सुनने को मिलेगा। और देखिए, ज़िंदगी सिर्फ खुशियाँ या फिर अच्छी अच्छी चीज़ें नहीं हैं, ज़िंदगी खट्टा मीठा है। और देखिए, जब हम जो भी इश्यूज़ हैं इनसे भागते हैं तभी ये इश्यूज़ हमारी लाइफ में बढ़ते भी हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैं आपको यही कहूँगी कि अगर रीडिंग में आपको वही सुनने को मिलता है जो आप चाह रहे हैं अपनी ज़िंदगी से तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आपको कुछ और सुनने को मिलता है तो आप उसको सुन के मायूस ना हों, आप उस रीडिंग में से गाइडेंस लें। क्योंकि देखिए, मेरा मानना है कि टैरो, Astrology ये ज़्यादा गाइडेंस के लिए होते हैं। तो फिर से देखिए, इस रीडिंग को आप एज प्रिडिक्शन ना लें, आप ये ना सोचें कि जो मैम ने कहा ये होगा ही होगा। देखिए, वो एक पॉसिबिलिटी है, या मैं कह सकती हूँ कि जो आपकी अभी एनर्जीज़ हैं उसके बेसिस पे वो एक पॉसिबल आउटकम है। लेकिन अगर आपको वो नहीं अच्छा लग रहा है तो आप अपनी करंट लाइफ की एनर्जीज़ में चेंजेस ला के फ्यूचर को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे जब भी भी हम एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं तो सबसे पहले हम गूगल मैप में देख लेते हैं कि कौन सा रास्ता क्लियर है, और जिस रास्ते में ट्रैफिक होता है हम उसको अवॉइड करते हैं। ऐसे ही आप इस रीडिंग को गूगल मैप की तरह लें, जहाँ पे भी कुछ इश्यूज़ आपको दिख रहे हैं तो उसको कैसे आप इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे आप बेटर कर सकते हैं, उस पर आप फोकस करेंगे तो देखिए आप अपनी एनर्जीज़ को या फिर अपने फ्यूचर को भी बेटर बना पाएंगे। तो इसी के साथ हम जनवरी 2022 की रीडिंग शुरू करते हैं। तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि जनवरी 2022 में आपकी love life कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके partner की एनर्जीज देखेंगे, एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जनवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Pisces, और आपके लिए देखिए जनवरी मंथ के लिए यहाँ पे तीनों ही कोर्ट कार्ड्स हैं, king of pentacles, queen of pentacles and queen of swords. ये तीन डिफरेंट लोगों की बात कर सकते हैं या फिर ये आपकी ही एनर्जीज हो सकती हैं। और देखिए, अगर ये तीन डिफरेंट लोग हैं तो हो सकता है कि जनवरी मंथ में फिर से मैं कहूँगी कि इनसे आपका ज़्यादा इंटरेक्शन हो रहा है, ज़्यादा बातचीत हो रही है, या फिर इनकी डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपकी पर्सनल लाइफ में या फिर आपके relationship में इंटरफेरेंस या इन्वॉल्वमेंट रह रही है।
और देखिए अगर ये आपकी एनर्जीज़ हैं तो जनवरी स्टार्टिंग या फिर कुछ टाइम से हो सकता है कि आप या तो अपने करियर, अपनी प्रोफेशनल लाइफ पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या फिर आप बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से हर चीज़ को डील कर रहे हैं, या फिर हो सकता है कि एक कमिटमेंट, एक स्टेबिलिटी, एक लॉन्ग टर्म आप इस relationship के लिए चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि भाई अब कुछ कॉन्क्रीट इस relationship में होना चाहिए। और देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ पे ऑटम का कार्ड कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों के लिए या फिर अदरवाइज़ भी किसी चीज़ को अगर आपको let go करना पड़ रहा है, किसी इंसान को let go करना पड़ रहा है, तो आप उसके लिए भी रेडी दिख रहे हैं। नटशेल में देखिए कुछ टाइम से या जनवरी स्टार्टिंग में आप एक लेटिंग गो वाली एनर्जीज़ में रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए मिड जनवरी के लिए यहाँ पे वॉच वेरी सून का कार्ड कहता है कि मन ही मन कुछ चीज़ों के लिए आप इम्पल्सिव हो रहे हैं, कुछ चीज़ों को आप बहुत जल्दी जल्दी अपनी लाइफ में चाहते हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड फिर से एक रियलिस्टिक, एक प्रैक्टिकल अप्रोच रखने की बात करता है। तो देखिए दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो मन ही मन इम्पल्सिव हो रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल पे आप बहुत प्रैक्टिकल तरीके से हर चीज़ को डील कर रहे हैं। यहाँ पर भी देखिए टैंजिबल मटेरियलिस्टिक चीज़ें आपके लिए इम्पॉर्टेंट रह सकती हैं। और कहीं क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी घर की बात करता है, फैमिली की बात करता है, कुछ कॉन्क्रीट चीज़ होने की बात करता है, और यही आप इस relationship के लिए भी चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए एंड ऑफ जनवरी के लिए यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप थोड़े से लॉजिकल हो रहे हैं, आप थोड़ा सा माइंड से चल रहे हैं, या हो सकता है कि भाई आपको ऐसे लग रहा हो कि बहुत आप इमोशनल हो गए, बहुत आप सेंटिमेंटल हो गए, अब थोड़ा सा आप डिटैचमेंट चाह रहे हैं। और कहीं देखिए थोड़ा सा आप अपनी कम्युनिकेशन में सरकास्टिक और ब्लंट ब्लंट भी होते हुए दिख रहे हैं, अगर ये आपकी एनर्जीज़ हैं। या फिर कोई इंसान हो सकता है, या मैं कहूँगी कि कोई फ़ीमेल हो सकती हैं जिनकी तरफ से आपको एक कोऑपरेशन की उम्मीद थी, सपोर्ट की उम्मीद थी, और कहीं वो फ़ीमेल उतनी सपोर्टिव, उतनी कोऑपरेटिव जनवरी मंथ में या जनवरी एंड में नहीं रहती हुई दिख रही हैं। तो देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। या तो Pisces आप क्वीन ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जीज़ में हैं, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि आप लॉजिकल हो रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़ा सा एक डिटैचमेंट या तो आप लाना चाह रहे हैं या ला रहे हैं, या फिर देखिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जीज़ आपके किसी लव्ड वन, कुलीग या फिर कोई इंसान आपके आसपास है उनकी रह रही हैं। और देखिए सरफेस लेवल पे जो भी हो रहा हो, यानी कि आप ब्लंट हो रहे हैं, आप थोड़े से डिटैच हो रहे हैं, लेकिन मन ही मन के लिए लव एंड लेस इनोसेंस का कार्ड कहता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि भाई ये relationship में बहुत इनोसेंस है, आपके partner बहुत इनोसेंट हैं और कहीं देखिए एक प्यार मोहब्बत आप मन ही मन महसूस कर रहे हैं। सरफेस लेवल के लिए कहीं कॉन्ट्रेरी सी एनर्जीज दिख रही हैं जहाँ पे आप माइंड से ज़्यादा चीज़ों को डील कर रहे हैं। और अब देखते हैं Pisces की आपके partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो देखिए आपके partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है स्टार, और स्टार टैरो में बहुत ही पॉजिटिव कार्ड माना जाता है। ये होप का कार्ड होता है, उम्मीद का कार्ड होता है। तो पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपके partner ने उम्मीद खोई, थोड़ा सा वो नेगेटिव हो रहे थे, थोड़ा सा वो डायरेक्शनलेस फील कर रहे थे, तो कहीं कुछ टाइम से या जनवरी स्टार्टिंग में उनकी किसी चीज़ को लेकर एक उम्मीद जागती हुई दिख रही है, वो काफ़ी होपफुल होते हुए दिख रहे हैं, कहीं एक क्लैरिटी भी आती हुई दिख रही है, कहीं एक डायरेक्शन भी उनको किसी चीज़ को लेकर दिखती हुई दिख रही है। और देखिए डीपर लेवल के लिए सीक्रेट एडमायरर का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि आपको बहुत एडमायर कर रहे हैं Pisces, आपको बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, लेकिन इन्हीं सब चीज़ों को खुल के आपको कह नहीं रहे हैं। कहीं you know again मैं कहूँगी मन ही मन करते हुए दिख रहे हैं या फिर से अपनी फीलिंग्स को सीक्रेट रख रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को जो कि बहुत प्यार मोहब्बत अप्रिसिएशन वाली हैं वो इतना ज़्यादा आपको नहीं कह रहे हैं या आपको जाहिर नहीं होने दे रहे हैं। और देखिए कहीं मिड जनवरी के लिए यहाँ पे phantom lover fantasy and the emperor के कार्ड्स कहते हैं कि काफ़ी मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, लेकिन इन द प्रोसेस थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग भी होते हुए दिख रहे हैं। कहीं उनको लग सकता है कि भाई चीज़ें सिस्टमैटिकली होनी चाहिए, हो सकता है पीछे बहुत ज़्यादा हैपहैज़र्ड तरीके से चीज़ें हो रही थी जहाँ पे कोई सिस्टम नहीं था, जहाँ पे बहुत अनऑर्गेनाइज तरीके से आप लोग चल रहे थे। तो कहीं फिर से मैं कहूँगी कि एक सिस्टम, एक डिसिप्लिन लाना चाह रहे हैं और वो भी देखिए मिड जनवरी में या जनवरी मंथ में कुछ कॉन्क्रीट चाहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे हेरोफेंट का कार्ड भी कहीं शादी की बात करता है, मैरिज की बात करता है, लेकिन ट्रेडिशनल तरीके से शादी की बात करता है, कहीं अरेंज मैरिज की बात करता है और ये भी कहीं स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करता है। एम्परर का कार्ड भी कहीं स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करता है। तो देखिए Pisces आपके partner भी एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी लाना चाह रहे हैं और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि कंट्रोलिंग हो रहे हैं, डोमिनेटिंग हो रहे हैं, और किसी चीज़ को लेकर काफ़ी फिक्सेटेड होते हुए दिख रहे हैं। थोड़ी सी एक ज़िद वाली एनर्जीज़ भी उनकी रह सकती हैं। उनके लिए सोसाइटी, रिलीजन, जो भी you know traditions हैं, जो भी कल्चर से रिलेटेड चीज़ें हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकती हैं। या फिर मैं कहूँगी कि इन चीज़ों पे वो ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और देखिए मन ही मन के लिए यहाँ पे फैंटम लवर एंड फैंटेसी का कार्ड कहता है कि उनको ऐसा लग सकता है कि पता नहीं ये relationship पॉसिबल है भी या नहीं है, ये सिर्फ उनकी इमेजिनेशन है, पता नहीं रियलिटी में कभी वो इस relationship को मैनिफेस्ट कर भी पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। और देखिए यहाँ पे रियलाइजेशन का कार्ड भी किसी चीज़ का एहसास होने की बात करता है। तो देखिए कुछ Pisces के partner के लिए हो सकता है कि उनको इसी चीज़ का एहसास हो रहा है कि भाई रियलिटी में ये शायद पॉसिबल नहीं है, या फिर अगेन देखिए कोई भी चीज़ हो सकती है Pisces जिसका एहसास आपके partner मिड जनवरी के बाद या फिर एंड जनवरी में कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे कुछ Pisces के partner के लिए हो सकता है कि उनसे पीछे कोई गलती हुई या जनवरी मंथ में कोई गलती हुई, इसका एहसास उनको है, या फिर हो सकता है कि Pisces आपसे कोई गलती हुई, उसका एहसास वो कर रहे हैं। तो देखिए नटशेल में कहीं रियलाइजेशन का कार्ड किसी चीज़ का एहसास करने की बात करता है। और देखिए हो सकता है कि इसी वजह से भी कहीं वो ट्रेडिशंस, कल्चर, सोसाइटी, रिलीजन को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। और फिर से देखिए हो सकता है एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी लाना चाह रहे हैं, कहीं ट्रेडिशनल तरीके से मैरिज, शादी या कमिटमेंट भी चाहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Pisces की जनवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जनवरी स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है nine of pentacles. Nine of pentacles का कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है, लेकिन देखिए पेंटिकल्स का कार्ड है तो फिर से कहीं स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी या फिर कॉन्क्रीट चीज़ों के होने की या मिलने की बात करता है। और देखिए स्पेसिफिकली इस कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है कि बहुत ही ग्रेसफुल तरीके से, सोफिस्टिकेटेड तरीके से अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को कंट्रोल में रखते हुए आप लोग इस relationship में आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और नीचे देखिए प्रॉमिस का कार्ड कहता है कि कोई वादा आप दोनों ने एक दूसरे से किया उसके बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड एक प्रैक्टिकल, एक रियलिस्टिक अप्रोच भी हो सकता है कि आप लोग रख रहे हैं। और देखिए कहीं मिड जनवरी के लिए यहाँ पे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड एक एक्टिव एनर्जीज की बात करता है, एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट की बात करता है, एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करता है, बहुत एक डेयरिंग, बहुत एक करेजियस एनर्जीज की बात करता है। और देखिए कुछ ऐसा ही आपके relationship में भी जनवरी मंथ में या फिर मिड जनवरी में रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये क्वीन का कार्ड है तो जो भी फीमेल है इस relationship में, कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि वो ज़्यादा एक्टिव हो रही हैं, नहीं तो इन जनरल भी देखिए एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट रह रहा है और बहुत बोल्डली चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए ड्रीमिंग ऑफ यू का कार्ड कहता है कि आप दोनों ही एक दूसरे के ख्वाब देख रहे हैं, एक दूसरे के बारे में सोच रहे हैं या फिर फ्यूचर से रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी कि एक विजन क्रिएट कर रहे हैं और हो सकता है कि उसी से रिलेटेड you know या फिर उसको रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए ही एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। लेकिन देखिए कहीं एंड जनवरी के लिए यहाँ पे eight of pentacles reverse and rose coloured glasses के कार्ड्स कहते हैं कि शायद उतना एफर्ट आप लोग नहीं कर रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, या फिर हो सकता है कि करियर, प्रोफेशनल लाइफ आप लोगों के लिए ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रह रही है, या फिर से मैं कहूँगी कि आप लोग उतना एफर्ट नहीं करना चाह रहे हैं। हो सकता है कि पीछे आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और अब आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि भाई होना होगा तो हो जाएगा, अब उतना एफर्ट, उतनी मेहनत आप नहीं करना चाह रहे हैं। हालांकि देखिए इस relationship को आप आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, इस relationship में you know बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए यही चीज़ कहीं रोज़ कलर्ड ग्लासेस का कार्ड भी कंफर्म करता है कि जो भी इश्यूज़ अगर छोटे मोटे हैं जनवरी एंड में, तो देखिए वो सरफेस लेवल के लिए ही रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि मन ही मन के लिए फिर से देखिए रोज़ कलर्ड ग्लासेस का कार्ड कहता है कि आप लोग पॉजिटिव लाइट में ही हर चीज़ को देख रहे हैं, हर चीज़ में एक खूबसूरती देख रहे हैं, हर चीज़ में फिर से मैं कहूँगी कि एक you know beauty आप लोग देख रहे हैं। तो ओवरऑल के लिए देखिए जनवरी मंथ आप दोनों की एनर्जीज जो भी हों ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है और स्पेसिफिकली मिड जनवरी तक चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। एंड जनवरी में छोटे मोटे इश्यूज हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादा कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए जनवरी 2022 की love tarot reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।